श्री गौविन गुरु राचकिय महाविध्याले बास्वाडा के विध्यार्थियों का महाविध्याले के इस यूट्यूब चेनल में मैं डूक्टर आलुक जैन आज पुनह आपका स्वागत करता हूँ चात्रों पिछली क्लास में हमने भारत के अपवाह तंत्र का अध्यन शुरू किया था अपवाह तंत्र के अंत्रकत हमने अपवाह का अर्थ प्रकार पड़े थे और उसमें उसके उत्रदाई कारको का भी अध्यन किया था आज हम भारत के अपवा के अंतरगत हिमालई अपवा, प्रायद वीपी अपवा और तटिये अपवा तंतर के बारे में बात करेंगे सबसे पहले हम शुरू करते हैं अपवा तंतर के अंतरगत भारत में हिमालई की नदियों का अपवा तंतर हिमाले की नदिया उत्तर के परवती प्रदेशों से निकल कर भारत के मैदानों में प्रवेश करती है ये परवती क्षेत्र उच्च भाग है जहां साल बर बर्व से इन्हें जल उपलब्द रहता है आप इस मैप में देख सकते हैं ये भारत का उत्तरी परवती प्रवती प्रदेश का वो भाग है जहां से विबिन नदिया निकल कर मेदानी भागों में प्रवेश करती है जब हम हिमाले के अपवा तंतर की बात करते हैं तो यहां बाहिय प्रायदीपी अपवा तंतर कहलाता है और इस बाहिय प्रायदीपी अपवा तंतर की अंतरगत तीन प्रमुख नदियों के तंतर सम्मिली थे आप एक बार इस मेप की साहता से देखें फिर में आपको इसका वणन बताऊंगा आप देख सकते हैं यह सबसे पहले सिंदु नदी सिंदु नदी और उसकी सहायक नदियों का तंत्र इसके माद आप यहां देखेंगे यह आपका उत्तरी भारत का मध्य मेदानी भाग जिसमें गंगा और उसकी सहायक नदियां सम्मिली थे और तीसरा भाग आप ये देखें ये तिबद के सांगपो नामक नदी जिसे हम ब्रह्म पुत्र कहते हैं जो भारत में प्रवेश करके बंगलादेश होते हुए बंगाल की खाड़ी में जाती है तो इस तरह से हमारे हिमालई या बाहिय प्रायदी पिये अपवा तंतर के अंतरगत तीन मुख्य नदियों के तंतर सम्मिली थे जिने हम सिंधु नदी तंतर, ब्रह्म पुत्र नदी तंतर और गंगा नदी तंतर के नाम से जानते हैं इनी तीन नदियों और इनकी सहायग नदियों का वर्णन हम आज शुरू करेंगे हम सबसे पहले बात करते हैं सिंधु नदी तंत्र की मैं एक बार आपको मेटर समझा देता हूँ फिर मैप की साहता से भी बता दूँगा सबसे पहले हम सिंधु की बात करें तो इसका जो उदगम स्तल है वो तिबद में मान सरोवर जहल के निकड सिंधी खंबान नामक हिमनद है यहां से वो अरब सागर की ओर मिलने तक 2880 किलोमेटर की दूरी तै करती है अर्थात इसका अंति मुहाना या संगम पाकिस्तान में कराची के दक्षिन में अरब सागर में है भारत के जम्मू कश्मिर में प्रवेश करती है अपने उदगम से उत्तर पश्चिम दिशा में बेहती है और इसका बहाव ब्रह्मपुत्र नदी के वीप्री थे इसकी जो सहायक नदिया हैं वो हैं सतलज, व्यास, रावी, जहलम और चेनाब इन पाँचो नदियों को पंच नद के नाम से जाना जाता है ये सभी ऐसी सहायक नदिया हैं जो भिन भिन इस्थानों पर पहले आपस में मिलती है और इसके बाद इनका सयुक्त प्रवाह किसमें मिल जाता है सिंदु नदी में मिल जाता है मैं आपको इसका एक मेब बताता हूँ आप ये देखिए ध्यान से मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ बढ़ा कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी रहे देखिए यह जो सबसे लंबा उपरी भाग दिखाई देरा आपको यह सिंदू नदी का है अब आप इसमें देखेंगे सिंदू के बाद यह जहलम इसके बाद चैनाब, रावी, व्यास और सतलज अब इन सभी नदियों की यह विशेष्टा है कि यह सभी ऐसी सहायक नदिया है जो भिनन भिनन इस्थानों पर आपस में मिलती है और फिर इनका सयुक्त प्रवाह पाकिस्तान में मिठान कोट के निकट सिंदू नदी से मिल जाता है यह एक और क्लियर मेप मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ देखिए आप यह यहां से सिंदू नदी का उद्गम हो रहा है यह जम्मू कश्मीर में होते हुए पाकिस्तान के कराची होते हुए अरब सागर में जा रही है आप देखेंगे सिंदू नदी के बिलकुल दक्षिन में यह जहलम नदी दिखाई दे रही है इस जहलम नदी को आपने देखा होगा यह चेनाब नदी में मिल रही है जहलम के नीचे आपको चेनाब नदी दिखाई दे रही है तो जहलम का विले हो रहा है चेनाब में जहलम और चेनाब दोनों का स्युक्त जल आगे जाकर के मिल रहा है रावी की साहता से सतलज नदी में अर्था जहलम चेनाब और रावी ये तीनों का जल सम्मेलित रुप में कहा जा रहा है सतलज में सतलज नदी व्यास नदी के जल को ले करके इन तीनों नदियों के साथ मिल करके सिंदु नदी में मिल रहे हैं इस प्रकार ये पांचों ऐसी नदियां हैं जो भिन्न भिन्न इस्थानों पर पहले आपस में मिल जाती है और अंत में इनका सेयुक्त प्रवाह पाकिस्तान में कहा जाता पाकिस्तान में मिठान कोट के निकट किसमें मिल जाता है सिंदु नदी में मिल जाता है तो ये बात थी सिंदु और उसकी सहायक नदियों के बारे में अब इनके सहायक नदियों के कुछ पॉइंट्स हम देख लेते हैं जैसा मैंने अभी आपको सिंदु नदी के बारे में बताया एक पॉइंट आप इसमें और ध्यान में रख लें कि पंच नद के अलावा इसकी जो अन्य सहायक नदिया हैं वो हैं गिलगीत, श्योग, जासकर और काबुल ये इनकी अन्य सहायक नदिया हैं अब सिंदु नदी के बाद हम बात करते हैं जहलम नदी की यह कश्मिर में वेरिनाग के निकट शेशनाग जील से निकलती है जिसकी लंबाई 725 किलोमेटर है और ये नदी वूलर जील होते हुए कश्मिर घाटी की सीचाई करते हुए अन्त में कहां जाती है अभी मैंने आपको मेप में बताया था चैनाब नदी में और कहां पर पाकिस्तान में तो इस तरह से जहलम नदी 725 किलोमेटर लंबी वेरिनाग के निकट, शेशनाग जील से निकल कर वूलर जील और कश्मिर घाटी होते हुए पाकिस्तान में चैनाब नदी में मिलती है आप इन सभी नदियों के पॉइंट्स बना सकते है जैसे आप उपर लिख दें नदी का नाम उसकी लंबाई लिखना चाहें तो लिख दे उसका उद्गम इस्तल, उसकी सहायक नदिया उसका मुहाना और अन्य विशेश्ता ये चार या पांच कॉलम बना करके नदियों का वरणन आप कर सकते हैं उरी और तुलबुल नामक पर योजनाए जहलम नदी पर हैं भारत और पाकिस्तान के मद्य मुझफर अबाद से मीरपूर तक ये सीमा रेखा बनाती हैं पाकिस्तान में इस नदी पर मंगला नामक डेम भी इस्तित हैं जहलम के बाद आती है चेहनाब नदी जिसका उद्गम बारालाचा दर्रे के दोनों और चंद्रा और भागा नदियों से होता है ये दोनों नदिया केलांग के निकट तांडी नामक इस्तान पर मिलती है और वहां से ये चेहनाब कहलाती है 1180 किलोमेटर लंबी है और सिंदू की सबसे बड़ी सहायक नदी मानी जाती है बगलीहार, सलाल और दुलहस्ती परियोजनाए इस नदी पर इस्तित है अगली हम बात करेंगे रावी नदी जिसका उद्गम हिमाचल प्रदेश की कुलू पहाड़ियों में रोहतांग दर्रे से होता है लंबाई 720 किलोमेटर पाकिस्तान में चेनाब नदी में मुलतान के निकट मिलती है पंजाब की यह सबसे छोटी नदी है अगली नदी हमारी व्यास नदी जो हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे के निकट व्यास कोन से निकलती है हरी के नामगिस्तान पर सतल जदी में मिल जाती है जहां से प्रसिद इंदिरा गांदी नहर निकाले गई है यह पंचनत की एक मात्र ऐसी नदी है जिसका प्रवाह केवल भारत में है यह इंपोर्टेंट बात व्यास नदी के बारे में आपको ध्यान में रखने चाहिए इसके बाद आती है सतलज नदी जिसकी कुल लंबई 1450 और भारत में 1050 किलोमेटर उद्गम तिब्बत में मान सुरवर जिल के पास राक्षस ताल भारत में प्रवेश से पहले सिंधू नदी के समानांतर लगभग 400 किलोमेटर बेहती है पंजाब में रूप नगर के निकट मेदान में प्रवेश करती है फिरोजपूर से फाजिल का तक भारत पाक सीमा बनाती है और व्यास इसकी सहायक नदी है सतलज नदी, रावी, चेनाब और जहलम नदियों के संयुक्त जल के साथ पाकिस्तान में मिठान कोट में सिंधू से मिल जाती है अभी थोड़ी दिर पहले मैं आपको मेप में यही चीज बताई थी आप ये एक बार और मेप देख सकते हैं ये सिंधू नदी आपको दिखाई थी जहलम, चेनाब, रावी, व्यास और सतलज ये सतलज नदी, इसके उपर आप छोटा सा हिस्सा देखने हैं व्यास का इसके उपर आप देख सकते हैं ये चेनाब नदी जो सिंधू की सबसे बड़ी सायक नदी है ये जहलम का जल अपने साथ मिलाती है जहलम और चेनाब मिलकर के, रावी के साथ सतलज में मिल जाती है और सतलज सही थी सभी नदियां सिंधू नदी में मिल रही है तो ये थी हमारी सिंधू और उसकी प्रमुख सहायक नदिया अब हम बात करेंगे गंगा नदी के अप्वा के बारे में मैंने एक मेप और बनाया है आप लोगों को समझाने के लिए आप वो देख करके फिर हम इस मेटर की बात करेंगे गंगा नदी आपके लिए कोई नया मेटर नहीं है जब से आपने भुगोल विशे का अध्यन शुरू किया है मेरे ख्याल से तभी से आप गंगा, यमुना, ब्रह्म, पुत्र, आदी नदियों के बारे में सुनते आये हैं कहां से निकली है, किस तरह से निकली सामाने रूप से हम यह जानते हैं कि गंगा नदी अलक नंदा और भागी रथी नदियों का संगम है और ये दोनों ही नदिया भिन्न भिन्न इस्थानों से निकल कर देव प्रयाग में मिलती हैं जिसे हम संगम कहते हैं और वहीं से यहां गंगा नदी के नाम से जानी जाती है जिसकी कुल लंभई 25-25 किलो मेटर है और अंत में बांगला देश होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है तो अब हम बात करते हैं शुरू से इसका उद्गम स्थल अब दो नदियों की बात कर रहे हैं कौन-कौन भागी रती जो गोमुक के निकट गंगोत्री से निकलती है और ये दोनों ही नदियां आपस में देव प्रयाग में मिल करके गंगा कहलाती है भागी रती नदी और अलग नदियों का जो संगम है वो देव प्रयाग में है और हरिद्वार के निकट गंगा का मेदानी भाग में प्रवेश होता है अब जो इसमें समझने वाली जो में मेप खोलकर बेठा हूँ वो आपको जो देखना है इसकी सहायक नदिया बाई और से राम गंगा गोमती घागरा गंडग कोसी और महाननदा मैं थोड़ा सा मेप जूम कर रहा हूँ का आप इसमें देखने का प्रयाज करें ये देखिए ये गंगा नदी ये सैंटर में आपको जो ब्लू लाइन दिखा Ama गाडी ये गंगा नदी आप अधिसमें हाराम से इस परेच्छ दिखाई दे रहा है अब ये अ उत्तर में हिमालई पर्वतों कर ये गंगा की दो शाखा ये गंड़क ये कोसी तो ये सारी नदिया उत्तर में परवतिक शेत्रू से निकल कर गंगा में मिल रही है ये कहां से कौन से किनारे पर गंगा में मिलती है आप इसको कहेंगे बाए और से मिलने वाली सहायक नदिया ये मेप में भी आप देख सकते हैं इसी प्रकार से गंगा के दाहीनी तट पर या दाहीनी और से जो सहाइक नदियां हैं उन में कौन-कौन सी है आप देखेंगे यहाँ पर गंगा की जस्ट नीचे आपको दिखाई दे रहा है यमुना यमुना नदी कहां से निकल रही है यमुनोत्री नामक हिमनत से निकल रही है और इसी यमुना की सायग नदी आप देख रहे हैं यहाँ पर चंबल चंबल की सायग नदी यह बना से इसी तरह से चंबल यमुना में मिली बेतवा भी चंबल यमुना में मिल रही है इधर आप देख रहे हैं तमसा नदी, ये सोन नदी, ये सबी नदियां बाई और से कहां पर मिल रही है गंगा के अंतरगत सम्मिलित हो रही है इधर आप नदी देख रहे हैं ये दामोदर जो गंगा की सहायक हूगली नदी बंगाल में हुगली नदिये वहाँ पर जाकर के मिलती है और गंगा के क्रम में सम्मिलित होती है तो ये दोनों तरह की सहायक नदिया एक जो दाहिनी और मिलती है और दूसरी गंगा में बाई तरफ से मिलने वाली सहायक नदिया तो यह हमने गंगा नदी के बारे में बात की है अब हम बात करते हैं गंगा और इसकी विबिन नदियों के संगम संगम का मतलब जानते हैं जहां पर दो नदियों आपस में मिलती हैं उसे हम संगम कहते हैं अब यह संगम कौन कौन से हैं हम यहां पर देखते हैं सबसे पहले भागी रथी और अलक नंदा नदियां जहां मिलती है वो संगम स्थल है देव प्रयाग रूद्र प्रयाग नाम अगिस्थान पर मंदा किनी और अलगनन्दा कर्ण प्रयाग में पिंडार और अलगनन्दा और विश्णु प्रयाग में अलगनन्दा और धोली गंगा नदियों का संगम होता है कुछ बहाव की बात हम कर लें कि गंगा नदी किस तरह से प्रवाइत होकर कहां जाकर मिलती है तो इसमें आप कुछ बातें आप ध्यान से देखें मैं मैप की साहता से अब आपको बता दूँगा और मैटर भी बता रहा हूँ पुरु में बंगाल के फरक्का तक बहती है जहां यह दो धाराओं में बढ़ जाती है इसकी एक धारा बंगाल में हूगली के नाम से और दूसरी धारा बांगला देश में भागी रती के नाम से प्रवेश करती है ब्रह्मपुत्र नदी से मिलने के बाद गंगा नदी पदमा नदी कहलाती है अंत में मेगना नदी के नाम से बंगाल की खाड़ी में गिरती है गंगा का प्रवाह, उत्राखंड, उत्तरप्रदेश, बिहार और बंगाल में है यमुना नदी पढ़ने से पहले मैं आपको एक बार पुना गंगा नदी का जो मैफ है, मानचित्र है, उसके साहता से समझाने का आपको प्रयास करूँगा कि किस तरह से गंगा नदी बंगाल की खाड़ी तक पहुंशती है और किन-किन नामों से जानी जाती है आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान पुरोग देखने का प्रयास करें, देखिए यह गंगा नदी और यहाँ आपको दिखाई दे रहा है बांगलादेश ठीक है, इसको मैं थोड़ा ओर जोम कर लेता हूँ, बड़ा कर लेता हूँ अब आप यहाँ देखिए, गंगा का जैसे ही बांगलादेश में प्रवेश होता है, यह नदी कहलाती है, पदमा नदी आप यहाँ देख सकते हैं, पदमा लिखा हुआ है, पदमा इधर आप देख सकते हैं, ब्रह्मपुत्र नदी दक्षिन के और मोड़कर बांगलादेश में प्रवेश कर रही है और जैसे ही ब्रह्मपुत्र बांगलादेश में बेती है, तो वहाँ यह जमुना नदी के नाम से जाने जाती है तो गंगा को तो कहते हैं पदमा और ब्रह्मपुत्र को कहते हैं जमुना जब यह दोनों मिलकर आगे प्रवाहित होती हैं, तो इसमें एक तरफ आप यहाँ देख सकते हैं, एक यह नदी है जो मणिपूर की पाड़ियों से निकल रही है, इसे हम कहते हैं बराक नदी जाने जाती है, जब यही सुर्मा नदी जमुना से मिलती है, अर्था जमुना और पदमा का जल सुर्मा से मिलता है तो यह मेगना नदी के नाम से जाना जाता है, अर्था सुर्मा का यह अगला प्रवाह मेगना है और जमना पदमा दोनों का सम्मिलित जल मेगना के रूप में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरता है तो ये दोनों नदियों में आपको ध्यान में रखना है गंगा में भी और ब्रमा पुत्र में भी ज्यादा कन्फियूज नहीं होना है गंगा नदी जैसे ही बंगला देश में प्रवेश करती है वो पदमा केलाती है और बंगाल की खाड़ी में मेगना नदी के नाम से गिरती है गंगा के नाम के लिए आपको तीन नाम याद रखने गंगा, पदमा और मेगना इसी तरह से जब ब्रह्मपुत्र हम पढ़ेंगे तो ब्रह्मपुत्र में आपको धियान में रखना है तो पहले आप मेप देख लीजी ये गंगा के बिल्कुल दक्षिन में यमुना जो यमुनोत्री से निकल रही है कहाँ पर रही है हिमाले के बंदरपूर चोटी में इसकी लंबई 1385 किलोमेटर है और इसका संगम कहाँ पर होता है गंगा नदी में दाहीनी और किसे कहाँ पर हो रहा है इलाबाद में संगम इलाबाद में गंगा से दाहीनी और होता है चंबल बेतवा और केन आप यहाँ पर मेप में भी देख सकते हैं बनाज, चंबल, बेतवा, ये सारी क्या हैं, इनकी सहाएक नदिया हैं, यमुना के सहार है, मेप में भी कुछ शेहर देख सकते हैं, आपको आगरा दिखाई दे रहा है, आपको कानपूर दिखाई दे रहा है, मथुरा है, दिल्ली है, ये सभी महतोपुन नगर हैं, जो इस न नदि में आपको और बता देता हूं मेप की साहता से, फिर आप आगे मेटर देख सकते हैं, कोसी नदी, ये कोसी नदी है, जो नेपाल में अरून नदी के नाम से गोसाई थान चोटी से निकलती है, ये गंगा जो लिखा हुआ है, गंगेज, इसके जस्ट उपर आप देख सकते हैं, कोसी नदी, जो गोसाई थान नामक चोटी से निकलती है, और जब इसका उदगम होता है, तब यह अरून नदी के नाम से जानी जाती है, नेपाल में सब्त धाराओं, अर्थाद साथ धाराओं से मिलकर बनी हैं, ये साथ धाराओं फिर तीन नदियों के रूप मे तमूर कोसी, अरून कोसी और सुन कोसी के रूप में बेती हैं, और फिर कोसी नदी के नाम से जानी जाती हैं, गंगा में मिल जाती हैं, बिहार में छपरा के निकट मेदान में प्रवेश करती हैं, और इसकी जो सबसे बड़ी विशेष्टा कहले, या जिसके लिए ये कोख्यात है वो है इसके बाड और इसके बाड का जो मुख्य कारण है वो है इसका मार्ग परिवर्तन तो हम यह कह सकते हैं कि कोसी नदी सरवादिक मार्ग परिवर्तन है तू कोख्यात नदी है इसे बिहार का शोक भी कहते हैं किसका शोक कहलाता है यह बिहार का शोक कहलाता है अब बात करते हैं हम राम गंगा नदी की राम गंगा नदी ये भी गंगा की ही सहायक नदी है जो कन्नोज में गंगा से मिलती है और नेनिताल के निकट गड़वाल पहाड़ियों से निकलती है बाई तरफ से मिलने वाली गंगा की पहली बड़ी सहायक नदी है कारबेट रास्टी पार्क से अपवाहित होती है और कुलंबाईस की 600 किलोमेटर है इसके बाद आती है गंड़क नदी जो नेपाल हिमालय से निकलती है जब नेपाल हिमालय से निकलती है तो उस समय इसे 6 gram और जब यह महदार में प्रविश करती है तो नाराएनी कहलाती है काली गंड़क और तृषूल गंगा इसकी सहायक नदीया है अन्त में यह पटना के निकट गंगा से मिल जाती है अब हम बात करेंगे गागरा नदी की जो मानस औरोवर जेल के निकट मापचा चुंग नामक हिमनत से निकलती है बिहार के छपरा के निकट गंगा में मिलती हैं सर्यू, शारदा, राप्ती और छोटी गंडक इसकी सहायक नदिया है बिहार यूपी की सीमा बनाती है इसे पहाड़ी भागों में करनाली और मैदान में गागरा के नाम से जाना जाता है शारदा नदी इसका उदगम मिलाम नामक हिमानी से होता है इसका संगम गागरा नदी में है शुरुआत में इसे गोरी गंगा कहते हैं और भारत नेपाल सिमा पर इसे काली नदी के नाम से जाना जाता है अगली जो नदी है एक नदी हाँ ठीक है अब हम जो बात कर रहे हैं गंगा की सायक नदियों में कुछ ऐसी सायक नदियां जो पठारिक शेत्रों से निकल के गंगा में मिलती है इनमें चंबल नदी जो यमुना की सायक नदी है इतावा जिले में यमुना से मिलती है और यमुना गंगा की सायक नदी है इसलिए ये गंगा नदी करम के अंतरगत आती है विंद्याचल पहाड़ियों में महुनामक स् इमा बनाती है बिहड है तो प्रसिद्ध है इसने भुमी का या बहुत बड़े क्षेत्र में कटाव करके बिहड या अनुप जाओ भुमी का विस्तार कर दिया है सहाइक नदियों में काली सिन पारवती बनास आदी है इसके बाद आती है कैन जो एमपी के सतना जिले में केमूर के पहाड़ी से निकलती है और यमुना में मिलती है काली सिन नदी राजिस्थान के टोंक जिले में नेनवास से निकल कर यमुना में मिलती है सोन नदी अमरकंठक के पहाड़ियों से निकल कर पटना में दानापूर में गंगा से मिलती है इसका रंग यहां की रेत का जो रंग है वो पीले रंग का है जो स्वंड की तरह चमकती है इसलिए इसका नाम स्वंड या सोन नदी रखा गया दामोदर नदी का उद्गम छोटा नागपूर के पठार में ज eleghand के पलामु जिले से होता है और बंगाल में हूगली नदी से मिल जाती है इसे दामोदर नदी को बंगाल का शौक भी कहा गया है कोईला बंडार क्षेत्रों से निकलने के कारण यह अति प्रदूशित नदी है मैं पहले पे मैं अपसे आपको समझा चुका हूँ एक बार आप और देख सकते हैं एक ही नदी और बची है उसके बाद हम अगले नदी तंतर देखेंगे लेकिन उससे पहले एक बार और मैं बता देता हूँ मैं आपको आप यहाँ पर देखिए सबसे पहले सिंदु नदी का तंत्र जिसमें आप देख सकते हैं सिंदु, जहलम, चेनाब, रावी, व्यास और सतलज इसी तरह से ये हैं आपका गंगा नदी का करम जिसमें आप इधर से देखें तो कोसी, गंडग, घागरा, गौम्टी, राम गंगा, यमुना, ये सभी सहायक नदियां और चंबल, सीन, बेतवा, कैन, सोन, दामोदर ये सभी गंगा की सहायक नदियां और इसके बाद हम बात करेंगे ब्रह्म पुत्र नदी तंत्र का, लेकिन इससे पहले शायद एक नदी और है अच्छा, ब्रह्म पुत्र नदी, ओके, ब्रह्म पुत्र नदी को भी मैं एक बार दुबार आपको मैंप से बता देता हूँ देखिए ब्रह्म पुत्र नदी यह आपका तिब्बत का पठारिक शेतर है जब यह उद्गम होती है अर्था जहां से यह निकलती है उद्गम इस्थल कहां पर है इसका हिमालय के उत्तर में मानसरोवर जिल और इस मानसरोवर जिल के निकट एक हिमानी है जो चौमो युंग दुंग हिमानी के नाम से जानी जाती है जब यह हिमानी से निकलती है तो पूर्व दिशा की और बहती है और जब इसका उद्गम होता है तो उस समय इसे सांग पो नदी के नाम से जाना जाता है पवित्र करने वाली नदी सांग पो नदी पुर्व दिशा में जब ये बैती है तो भारत के अरुनाचल प्रदेश में प्रविश करती है जब पुर्व की और बैती है इसी के नस्दिक दो और नदियों का उद्गम होता है सिंदू और सतलज सिंदु और सतलच दोनों ही नदियां पस्टेम के और बहती हैं लेकिन ब्रह्म पुतन नदी का प्रवाह पूर्व की होने तिब्बत में जब ये उद्गम होकर रवाना होती है तो सांग को नदी के नाम से जाने जाती है और पूर्वम बहकर जैसे ही नामचा बरवा परवत के निकट पहुंसती है तो ये दक्षिन की और मोड़ जाती है यहां आपको दिखाई भी दे जाएगा दक्षिन की और ये नदी मोड़ जाती है और भारत में अरुनाचल प्रदेश में प्रवेश करती है और जैसे ही अरुनाचल प्रदेश में इस नदी का प्रवेश होता है तो वहां इसे दिहांग नदी के नाम से जाना जाता है सबसे पहले सांग पो फिर दक्षिन मोड़ी अरुनाचल प्रदेश और दिहांग अब क्या होता है दिहांग नदी के बाद जब यह असम घाटी में प्रवेश करती है तो वहाँ साधिया के निकट इसे ब्रह्म पुत्र के नाम से जाना जाता है मैं शायद आपको एक और मेप दिखा देता हूँ जो शायद इससे ज़्यादा क्लियर हो यह देखिए आप यह ब्रह्म पुत्र नदी यह मान सरवर के निकट यह लिखा T-S-A-N-G-P-O सांग पो कहते हैं इसको यह पूर्व दिशा में प्रवाइथ हो रही है आप देख सकते हैं लंबी धारा बिल्कुल चल रही सब से टॉप पर जैसे ही यह अरुणाचल प्रदेश नामचा बरवा परवत के निकट पहुंचती है तो यहाँ इसकी दिशा दक्षिन में हो जाती है और फिर मुड करके दक्षिन में मुड करके यह अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है अरुनाचल प्रदेश में इसे दिहां केते हैं और असम गाटी में यह ब्रह्मपुत्र की नाम से जाने जाती हैं अब यहां से ही जब यह आगे प्रवाइत होती है तो इसका प्रवेश कहां हो रहा है बांगलादेश में तो ब्रह्म पुत्र को बांगला देश में जमुना नदी के नाम से जानते हैं शुरुआ तिब्बत से वहां सांग को अरुना चल प्रदेश में दिहांग आसाम में ब्रह्म पुत्र और बांगला देश में जमुना जैसे ही बंगलादेश में जमुना नदी का संगम पदमा से होता है तो आगे चल करके यह मेगना नदी के रूप में प्रवाइत होने लगती है और मेगना नदी बंगलादेश में गिर जाती है मेगना नदी में भी आप एक चीज और बता सकते हैं कि जो मैं गंगा नदी में आपको बता चुका हूँ कि मनिपूर की पहाड़ियों से एक नदी निकलती है जिसका नाम है बाराक नदी इसी बाराक नदी की एक शाखा सुर्मा नदी के नाम से बांगलादेश में प्रवेश करती है जब जमुना और पद्मा का सम्मिलित जल सुर्मा से मिलता है तब यह मेगना नदी की नाम से प्रावाईत होने लगता है और अंत में यह मेगना नदी कहा मिल जाती है बांगलादेश में मिल जाती है इस तरह से हम ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम से संगम तक का वर्णन कर सकते हैं कुछ और important points इसमें आपको मैं बता दिता हूँ गंगा के साथ ब्रह्मपुत्र नदी सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है असम घाटी में साथिया के निकट ब्रह्मपुत्र के नाम से जानी जाती है नाम मैंने बताई दिये पुरुवर्ति अफवा तंत्र की नदी है रास्टी राजमार्ग नमबर टू साथिया से धूबरी तक को ब्रह्मपुत्र नदी पर ही बनाया गया है विश्व के सबसे बड़े नदी द्वीप मोजूला ये मोजूत को आप मोजूला पढ़ें गलत टाइपिंग हो गई है मोजूला द्वीप इसी नदी पर इस्थी थे ब्रह्मपुत्र के सहायक नदियों में मानस, सूबन सीरी, संकोष, तिस्ता, आदी ब्रह्मपुत्र के दाहिनी और मिलने वाली नदिया है जबकि दिबांग, लोहीप, धन, सीरी, मेगना और बराक इसके बाएं तट पर मिलने वाली नदिया है बराक नदी मनिपुर की पहाड़ियों से निकलती है इसकी एक शाखा सूर्मा नदी के नाम से बांगला देश में बेहती है जो बांगला देश में ब्रह्मपुत्र जमुना के नाम से जानी जाती है वो सूर्मा नदी के मिलने के बाद मेगना कहलाती है अंत में पदमा और जमुना पदमा मतलब गंगा जमुना मतलब मेगना और दोनों का सम्मिली जल मेगना की रूप में चानपूर के निकट मिल करके बंगाल की खाड़ी की ओर बेह जाता है तो इस प्रकार ये हमारा उत्तरी भारत का अपवात तंत्र जिसमें कौन-कौन से अपवात देखे हैं हमने सिंदू, गंगा और ब्रह्मपूतर नदियों का अपवात तंत्र आज हम यहीं पर टॉपिक समाप्त करते हैं, कल हम प्रायदी पे भारत की नदियों का वर्णन शुरू करेंगे, धन्यवाद